नमस्कार मैं हूँ आशुतोष और आप देखने सत्य हिंदी सत्य हिंदी के विशेश कारिक्रम श्रमडगर्ग की खरी-खरी में आपका स्वागत है यह हमारा वो कारिक्रम है जिसमें देश के जाने माने पत्रकार संपादक श्रमडगर्ग जी अपनी तीखीति पड़ियां कर आके रह जाते हैं आज फिर होंगे मुखातिब श्रमडगर्ग जी से और जानेंगे कि दरसल जारखन के चुनाओं में हो क्या रहा है और सिर्फ जारखन नहीं बलकि पूरे देश में इस वक जिस तरीके का सामप्रदाइक माहौल बनाने की कोशिश की जा रही है उसका हासि जारखन के चुनाओं में हमारे दरसक अच्छी तरीके से जानते हैं किस तरीके से बांगलादेशी घुसपैटियों की बात को बड़े जोर सोर से उठाने की कोशिश की जा रही है और यहां तक आ जा रहा है कि यह वो बांगलादेशी घुसपैटी हैं जो हमारी बेटियों को हमारी जमीनों पो हमारी जंगल को हमसे हत्यार रहे हैं उन पे कबमजा कर रहे है ये नय तरीके का narrative बनाने की कोशिश की जा रहे है हूं लोग तो ये भी कहते हैं कि दरसल ये पूरा का पूरा जो narrative है वह अमेरिका के चुने के रास्ट पती डोनल्ड ट्रम्म के campaign का एक carbon copy है या वहां से inspired है डोनल्ड ट्रंप ने अपने चुनाओं के दवरान खुसपैठियों को यानि immigrants को एक बड़ा मुद्दा बनाया और उसके इर्दगित अमेरिका की राजनी की को अमेरिका के चुनाओं को पॉलराइस करने की कोशिश की और वो काफी हद तक कामिया भी हुए वो जीते कमला हैरिस चुनाओं हार गी क्या उसे template को अब भारती जनेता party हिंदुस्तान के अंदर आरोपित करने की कोशिश कर रही है और अगर कर रही है तो इसका हासिल क्या है इसका अर्ठ क्या है इसका मतलब क्या है और क्या यह उतना ही खतरनाग है जितना खतरनाक इसको अमेरिका में फिलहाल माना जाना है जानेंगे शमर जी से, शमर जी बहुत बहुत आपका स्वागत है अपने इस विशेश कारेक्राब में, जी सर्थ, आपने दो चीज़ कही, क्या हासिल है, एक तो ये कहा, और क्या ये उतना ही कतरनाक है, दो चीज़ है आपने, तो हासिल में तो ये है कि बीजे भी जीट सकती है, क्योंकि जिस तरह से काम कर रही है बीजे भी, महराश्च में और जारखंड में इन चीज़ों को मुद्दा बनाया है, वो पहले कभी नहीं हुआ, और ये अमरेकी चुनाओं का बहुत अशर है, आप ये मुझे बताएए, आश्तो जी, कि जारखंड में कल चुनाओं है, हमार चर्चा ही नहीं है, 43 सीटों पर कल चुनाओं हैं, और उसमें वो सीटे दाव पर हैं, जो ट्राइवल सीटे हैं, और जहां सबसे ज़्यादा बंगरादेशी घुस पेठियों का मुद्दा उठाया जारा है, एक्यासी सीटे हैं को, मतलब हर्याना से भी कम हैं, पर जारखं की चर्चा नहीं है, पूरी चर्चा कहां की है, महराज की चर्चा है, दूसरा पॉइंट यह है, आश्टो जे, कि महराज की 288 सीट्स हैं, 288 सीट्स हैं, और वहां चुनाओं आयोग ने एक दिन में चुनाओं करवाने का फेर्ट ला किया, बीस तारी को, यहां 81 सीट्स के यह टू फेज़ेज में हो रहा है, चोटे से राजज में, आप कल्पना करिये कि बीजेपी जीच जा, इसके लिए कितनी कोशिशें की जारी है, हर मोर्चे पर की जारी है, और हम चुकि जारकंड की बात कर रहे हैं भी, आपने तो पूरे देश का मामला उठा दिया, आप देखिए कि जिन जिस समय अमिश्या जारकंड में होते हैं, मोदी जी महराश्ट में होते हैं, और मोदी जी महराश्ट में होते हैं, तब अमिश्या महराश्ट में होते हैं, कल अमिश्या जी जारकंड में थे और मोदी जी महराश्ट के विधर में थे, हम समझ नहीं पाते ह इतना जरूरी इंपोर्टेंट बना दिया है इन लोगों ने बीजेपी ने महराश्ट को जारखंड को हम महराश्ट की बात कर चुके हैं कल इसलिए में अपना फोकल्स थूकि कल जारखंड का है तरतारीस सीटों पर चुनाव है और बागी फिर औरतीस सीटें बचेंगी करन का चुनाव है यह आपने कहा तो मैं भी कह रहा हूं कि ट्रंप स्टाइल में क्यों कॉन्टेस कर ले गया है क्या कारान हम मालते हैं और उसको कोई लिहाज में नहीं है कि वो जूट को आधार बना कर पार्टी कैसे चुनाव जीतने के पूरे अख्तकंडे अपना रही है यह एक अलंग गुद्धा ही कि हमको पता नहीं कि कॉंग्रेस और हैमन सुरेन कितनी मजबूती के साथ इस जूट का प्रिचार का विरोध कर रहे हैं यह मुकाबला कर रहे हैं वो रिजल्ट में पता चलेगा जो मेंस्ट्रिम का मेडिया है उसमें तो पूरा जूट जो है भी बीजेपी का प्रचारित हो रहा है बीजेपी ने पहले आरोप यह लगाया कि जो पंगलदेशी घुसपेठिया है वो ट्राइबल गल से ट्राइबल महिलाओं से शादी कर रहे हैं और फिर वहां बस रहे हैं जाहर खन के ट्राइबल इलाकों में पॉपुलेशन बढ़ रही है और आदिवासियों की जमीने भड़ रहे हैं अब जो हमिश्या जी ने कल वहां कहा चंपई सुर्यम के इलाके में सराही के लामें वो यह कहा कि बीजेपी सब्ता में आ गई तो एक कदम और आगे बढ़ कर वो यह करेंगे कि एक ला लाईए के कानून लाईए और जो इन्फिल्टेटर्स के पाथ जो जमीने में उने हतियाई है अगर वो शादी करके हतियाई हुई जमीने हैं तो वो उनसे वापस ली जाई है और यह जो घोशना है वो हमिश्या जी ने सराही के लाई जो कांस्ट्वेंसी है चमपई सोरें की उसमें कहा कि जितने घुस्पेटियें उनको बार करेंगी जिन जमीने लिए हैं मैंने पहले ही कहा आपको कि मोधी जी और अमिश्या जी कैसे राज्यों की अत्तावर्ली कर रहे हैं हम जिस चीज पर आगे बढ़ना चाहते हैं उसके पहले मैं छोटी सी एक बात समझाना चाहता हूँ कि चंपई सोरेन छे बार के विधायक है बहुत सीनियर विधायक है और वो हैमन सोरेन जब जयल गए तब उनको ग्यमंत्री भी उनोंने बनाया हैमन सोरेन को और दो फरवरी से 4 जुलाई तक इस साल मोग्यमंत्री रहे बीजेपी की सरकाहर पाफ साल तक सब्ता में रगवरदास मुख्यमंत्री थे 2014 से 2019 तक बावुलाल मरांडी पहले मुख्यमंत्री थे जब राज बना तब 2020 से 2023 तक ना तो चंपई सोरेन को दिखा कि बांडरदेशी जम्यने हत्या रहे हैं और ट्राइबल्स महलाओं से शादी करके बस रहे हैं न रगवरदास को दिखा पांस साथ उनकी हुकुमत रही न बावुलाल मरांडी को दिखा जो बीजेपी में थे पहले फिर बीजेपी छोड़कर उन्होंने अपनी पार्टी बना ली हैं और अब वो फिर से बीजेपी में आ गए हैं यह आश्यार जनक है कि ऐसे चोटे से राज में न चंपई सोरेन जो खुद ट्राइबल हैं उनको दिखा न बावुलाल मरांडी को दिखा न रगवरद को दिखा और बीजेपी अब उस चीज़ को देख रही है कि अरे यह तो ट्राइबल्स लोग गुज गए हैं और वो जमीने हतिया रहे हैं और ट्राइबल्स तो महिदामों के साथ शादी कर रहे हैं यह मैं थोड़ी सी भूमी का बताने जाता हूं चार करोड की सेंतालीस लाग के करेब मुस्लिम से हैं वहां 14.53 उसके विपरीत 12-13 करोड के पापूलेशन वाले महाराष्ट में 12 करोड है मतलब एक करोड से ज़्यादा मुस्लिम से हैं डिर करोड है क्रिष्टिन आबादी 15% के करेब बीजेपी मुद्दा नहीं बना दे कि इसाई लोग धर्म परिवर्तन कर रहा हैं न यहां कहा अमिश्या जी ने जैसा महाराष्ट में कहा जो धर्म परिवर्तन के दिये कानुन लाइन यह धर्म परिवर्तन के खिराब यानि कहा क्योंकि इसाईयों से प्रेम ट्रंप से प्रेम जो इसाईयत के दंपर वो जीते हैं वहाँ महराष्ट जारकरण में कर्मन 88% हिंदू population है और 24 जिलों में से 19 जिलों में हिंदू मैजॉरिटी है मुस्लिम मेजारिटी किसी भी जिले में नहीं है, मतलब या तो हिंदू हैं या ट्राइबल्स हैं, इसके बावजूद ये जो प्रचार पूरा का पूरा कि बांगला देशी मुस्लिम्स और जमीने हरापुरा हैं ट्राइबल्स लोगों की महलाओं से शादी कर रहा है। जो हरखन के चुनाओं में और महराश के चुनाओं में और जैसा मैंने कहा कि ये कल की चर्चा में कहा था कि ये शाद कल की चर्चा में कि ये टेंपलेट बन जाएगा ओल इंडिया का अगर ये जीत गए पुरा दोनों राज्यों के चुनाओं जो की लग राएगी जिस तरह स आकरामग तरीके से ये लोग चल रहे हैं, उसमें सबको संभो लग रहा है। मैं ट्रम्प का मामला इसलिए कहना चाहता हूँ आश्टोर जी जो आपने छिड़ा है, कि कमला हैरेस और ट्रम्प के बीच में एक बहस होई थी, सितंबर दोजार चोवेस में, अगर यादे मुझे तो शायद 10 सितंबर को होगी थी, 10-11 सितंबर को, फिर एक ही डिवेट होगी, उसमें ट्रम्प बुरी तरह हाफने लगे थे, उसमें ट्रम्प ने आरोप लगाया था कि जो ओहयो स्टेट है अमेरिका का, वहाँ पर जो हेती के घुसपेठिये हैं, इन्फिल्ट्रेटर्स हैं, वो इसाईयों के, शेत इसाईयों के, इसाईयों के, पेट्स, मतलब कुत्ते बिल्ली और उठा कर लिए आते हैं, उनको उनको खा रहे हैं, या मालसाहर कर रहे हैं उनका, और यह जो आरोप उन्हों ने लगाया था सितंबर में, वो बाद में सारे अकबार वाले जुट गए उसको पता करने, कि ओवायों के स्प्रिंग फिल्ड में ये सही है क्या, जुट पाया गया, पूरी तरह से जुट पाया गया, सारे अकबारों ने भी और अपमानित किया ट्रम्प को, ट्रम्प ने भी का भई मुझे तो किसी ने कहा था, पूरे इंवेस्टिगेशन में, पॉइंट क्या है, सब लोग ये मान रहे चाहिए कि इस जुट के कारण ट्रम्प हार जाएंगे है, कम से कम ओहायो में तो हार जाएंगे, ओहायो में 17 एलेक्टरल वोट्स हैं, अश्टो जी, ट्रम्प वहाँ से जीत गए, ओहायो में, मतलब ओहायो के राजी के नागरिकों ने भी ट्रम्प के जूट को सीकार कर लिया हूँ, और अमेरिका के वोटर्स ने भी सिकार कर लिया, कि जो ट्रम्प कहते हैं वो सही है, तो ये जो घुस्पेटियों का मुद्धा है, वो पूरे अमेरिका ने मान लिया कि जो ट्रम्प कह रहे हैं, हलाकि जो अब आंकड़े आ रहे हैं, उसमें ये आ रहा है, कि ये तो बता र कुरौण को हैं हैं पंदरह लाग फों स्बैक्राइज दिपोर्ट करने की बात कर रहे हैं लीगल इंग्राइन को कि बाईदन के जमाने में कबरा पचास लाग लोगों सब्सक्राइद और च्वाण कुछ है याग नितम लिबन को धीर करें को परियाना में 90 सीट थी और यहां 81 सीट है इतना जूड बोलना पड़ रहा है बीजेपी को चनाव जीतने के लिए और वहां आप सोच सकते हैं कि वहां क्या किया जागा है यो फड़नवी से उन्होंने बांबे में कहा कि हम ये रदादार जो है रदाकार जो हैं मुस्लिम जो हैं उनके हाथ में सत्ता नहीं जानी देगी मुंबई में मुसल्मानों का मामला वेसे ही बड़ा मुद्दा बनाया जा रहा है जैसा ट्रम्प गुस्पेटियों के मामले में या मुस्लिम देशों के मामले में वो अगर आपको याद हो तो पहले कारिकाल में आते सी उन्होंने कुछ मुस्लिम देशों से आने वालों पती बन लगा जिया था अब यह जो है महराष्ट में कटेंगे तो बटेंगे यह भी एक्जेक्टी होई है जो यहां ट्राइबल्स पॉपॉलेशन को डराया जा रहा है कि तुम लोग माइनरिटी में आ जाओगे और उनको कहां जा रहा है कि इनको यह जो ट्राइबल पॉपुलेशन कम हो रही है वो कह रहेंगे आपके आबादी ट्राइबल्स की कम हो रही है जन संग के आप और इसको जो है हेमन सोरेन की सरकार ने इंफिल्टेटर्स को सवरक्षन दिया है यह प्रचार किया जा रहा है यह चंपई सोरेन भी कर रहे हैं जो कि सोरेन भी है और हमन सोरेन के साथ अभी तक थे जब तक कि उनका दिल्ली में चश्मा निबदगा और बीजेपी वहाँ जारकंड में कोई भी मतलब जैसे अंगलेजी में कहते हैं कि मतलब किसी भी नो स्टोन वुड़ बी अंटन्ड ग्रेट दग्रेट अगर आप देखें कि जारकंड पे जरूरी क्यों है कब जाकर में इतना मिनरल है वहाँ इतना कोईला है और बीजेपी के जो हैनक स्टेक्स हैं वहाँ अडानी का जो पावर प्लांट है बारा से मेगावाट का है मेरे क्याल से जो वंगलादेश को बिजली अभी भी दे रहा है हाला कि भुपतान को लेकर चल रहा है जंगट पर तो जारकंड पे जरूरी है कबजा करना स्टील के लिए कोईले के लिए लो आयस के लिए कोईले के लिए और तमाम चीज़ बीजेपी थोड़ा सा हमको यह भी देखना पड़ेगा कि बीजेपी जो है यह ट्राइबल इलाखा इसिक बारे मैंने कर भी कहा था वहां तीन साल के काम कर रही है अब हमने पता कॉंग्रेस काम कर रही है कि वहां तीन साल यह हैमन सूरेन काम कर रहें जिन हैं यह जो कॉलान का इलाका है जहां चुनाओं है कल मोटे पर यह कॉलान में तीन जिले हैं पूरवी सिंग भूम है सराई केला खरसवा है और पश्रमी सिंग हूं है और इसकी जो population ये पूरे इलाके की वो पचास लाके करीम है अब इसमें 14 सीट है आप अश्टोर जी इस तरह से देखिये पूरे गणित को कि जब से जहर्खन बना है किसी भी पार्टी को बहुमत नहीं मिला है combination से सरकारे बनती है और एक-एक सीट इंपॉर्टेंट है मतलब एक-तालिस सीटें किसी को नहीं मिली कभी वहाँ 81 में से बहुमत के लिए इसलिए एक-एक सीट इंपॉर्टेंट है ये जो इलाका है 14 सीट होंगा इसमें से ट्राइबल इलाका है इसमें से एक भी सीट नहीं मिली थी वीजेपी को पिछली बार अब पूरा का पूरा इन्हों ने गणित बदम दिया आपने देखा चंपई सोरेन को क्यों लाए इसलिए लाए बावुलाल मरांडे को क्यों लाए इसलिए लाए रगवरदास को क्यों हटाया और राजिपाल बनाया इसलिए बनाया उनकी बहुत चुनाव लाए लहार करें है पिएंड इस इस इलाके का जो क्लहन का इलाका है कौलान का इलाका दो बार दोरा कट चुके एंग में और अमिश्या जी जो हैं पिछले साल संकल्क्रिली कर चुनाओं में, 14 सीटे, 2019 के चुनाओं में, धारखन मुक्ती मौर्चे को 11 सीटे मिली थी और कॉंग्रिस को 2 सीटे हैं, और एक निर्दली को मिली थी, इसलिए पूरा जो बीजेपी का एक तो इस इस इलाके में है, दूसरा आश्टोजी 9 सीटे ऐसी है, धारखन में, जहां हा तरजीत का जो फैसला है, वो 5,000 से कम के वोट पे हुआ था, मतलब ये, 5,000 से कम का मतलब ये, कि जो मेक्जिमम डिफरेंस था, वो 2,350 था, मिलिमम 285 था, अब आप कलतना कर लिए, कि 14 सीटे वो जहां बीजेपी ने जोड लगाया है, 9 सीटे ये है, और इन 9 सीटों में से, बीजेपी ने 5 सीटे जीती थी, और जहारखन मुक्ती मोचे में दो, और कांगरेस में दो, हाल के जो लोकसभा चुना हो गए थे, उसमें इंडिया ब्लॉक का जो परफॉर्मेंस था, सबसे खराब जहारखन में था, अगर आप कंपेरिटिवली दे पिच्चर में चंपई सोरेंड थे, वो जेल में थे, इसका मतलब क्या है कि लोकसभा की चुनाव में, बीजेपी ने 5 एसम्बली सेगमेंट्स में, मतलब 8 एसम्बली सेगमेंट्स में, जीत हासिल की चबतारने थे, जो उसमें 5 पर जीत हासिल की थी 2019 में, अब आप सोच सकते हैं कि इस बार की जो टेली रहेगी, नो सीटों की, उसको रिवर्स करने की बीजेपी की कितनी कोशिश रहेगी है। देश की राजनीती का भी ज्यान नहीं है, किसी का ज्यान, नागरिकों का तो ही नहीं बिलकुल, और कल चुनाव है वहाँ, और महत्पून चुनाव है, जो कि जारकन का भाग्य बदल देंगे, 43 सीट हैं। जिसमें मुक्य मुद्दा मुस्लिम इंफिल्टेटर्स का है, गुस्पेट का है, मुद्दे नहीं है। बीजेपी कुछ बताने को तयार नहीं कि उन्होंने क्या किया है। कास सेंसस की बात वहाँ नहीं करती है, बीजेपी, भाराश में भी नहीं कर रही है। रिजर्वेशन की बात केवल यह है कि आपका जो रिजर्वेशन मिल रहा है वो बदला नहीं जाएगा। कॉंग्रेश आपका रिजर्वेशन हडप लेगी, खदम कर लेगी। कॉंस्ट्यूशन कोई मुद्धा नहीं होगा। वहाँ आप देख रहे हैं कि कितना लोग दल बदल करके सरकारें गिरा सकते हैं बदल करके। तो अपने दर्शकों को अच्टोशी बस यही संदेश कि वो तमाम लोग जो कुछ समय पहले तक यह बात कर रहे थे कि हैमन सुरेन को जेल भीजे जाने का अलाम मिलेगा या चमपई सुरेन दल नहीं बदलेंगे या तमाम चीजे होंगी। मने महराश्य के बारे में अभी कुछ नहीं कहे रहा हूँ है फाले हो जहरखन के बारे में कहीं और इतन्ึ lifesम को जाताखत पर जूत का पिछार होंग कि और यहांगे कि वहां कुछ ही ही चलेगा वहाँ इसाहियत का वहाँ कोई मुद्दा ही नहीं अपरादी हो आप खिलाब के आरोप हैं आपने संसत पर हमला कैसे किया आपके लोगों में कुछ नहीं गुज़ा मुद्दा केवल एक जूट और नागरिकों का उसर यकीन जो बहुमत के नागरिक हैं वाइट है हिसाई हैं वो यह हिंदू हैं तो वो बीजेपी के जूट पर उनका यकीन अगर हो जाता है तो यह जो चुनाव है महराश के और जारकन के यह बहुत ही जिसको कहते हैं कि महत्पून चुनाव हमारे भारतिये लोगतंतर के लिए बनने वाले हैं अमरिका में लोगों को क्या होता है यहां भी ना कॉंस्क्रिशन कोई मतलब है लोगतंतर कोई मतलब है हिंदू मुस्लिम मतलब है तो इसलिए अपन तो जो चर्चा करते हैं वो अपने दर्शकों को थोड़ा सा जागरू करने के लिए करते हैं और तो कोई मुद्दा होता नहीं है तो अगर हमारी बात्चेत से दर्श्कों को थोड़ा सा भी लाब दिले तो हमारी यह आज की चर्चा काइदेबन खोड़ी है जे ठीक थेंक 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 थेंक